हलो दोस्तों प्लसपन के यूट्यूब के वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों अभी थंडी का मौसे में बहुत जादा थंड पढ़ रही है तो आपको गैस गिजर की जरौत पढ़ती ही रहेगी जादो तो लोग आचकल गैस गिजर का इस्तामाल करते हैं क्योंकि प्रोसेस में बताने की आपको कोशिश करोगा तो दोस्तों मेरा नाम है निकेत शाह आप मुसे कई सरी सोशल मेड़ा वैपसाइज के जूट सकते हैं जैसे की फेस्बुक, ट्विटर, इंस्ट्रेग्राम, वाट्सप, टेलिग्राम ये सब माधवों के जरियापों से प्रोलर का बटन है याने इसमें मिनीमम और मैक्जिमम का ओप्शन आप देख रहें अगर मैं इसको एंटी क्लॉक वाइस गुमाओगा याने जो गड़ी घुम रही है गड़ी की दिशा है उसके विपित दिशा में अगर घुमाता हूँ तो यह मिनीमम बे आ जाता है यान आपको यहां पे temperature सेट करने के हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हो यह बेसिगली टेंपरेश जितना जेनरली हम लोग बीच में रखते हैं ज़ाधा भी नहीं रखते हैं जितना गैस की जडोत रहेगा उतना रहेगा और उसके इसाब से हमारा पानी जो है वह टैंपरेशन मेंटेन करेगा तो यह सब से गैस कंट्रोलर का एक बटन है कभी कभी यह आज कब लेटिस्ट जो तो गैस गिज़र आते हैं जिसमें डिजिटल रहता है इसमें गैस कंट्रोलिंग जो है टेंपरेचर के उपर अनुसा रहा था तो आपके यहां पर टेंपरेचर भी सेट कर सकते हो उसके बाद है वाटर कंट्रोल वाटर का फ्लो कि कौन सा कितना होना चाहिए अगर आपके घ जाद रहिए कि इसको मैक्जिमं पर ही डाल के रखते आम लोग ताकि जो अगरण जदम जद में वह उप्षिन को रहता है तो घर्मी का मौसम winter आने ठंडी का मौसम तो इन दोनों में मौसम से कया लिने देना इसको तो यहां पर होता है जो रहता है बरनर दो से तीन बरनर हर यह जो गैस गिज़र रहता है उसके डरहता है, winter के ऊपर रखा तो तो तीनो जो बर्नर है वो equally glow होगे equally उसके अंदर से आग निकलेगी तो पानी जो है और भैतर तरीक से और अच्छी दर से गरम होगा ज्यादा गरम होगा इन शॉट पानी क्योंकि थंडी के मौसम में भार का वाता वरेंट थंडा रहता है तो पानी को थोड़ा सा ज्यादा पड़ता है correct temperature लाने के लिए तो आपको winter पर रखना है summer season में बाहर का तापमान भी बहुत जादा गरम रहता है और अंदर जो रहता है वो कम गरम होगी और पानी भी अच्छी तरश से boiling point पर आज जाएगा तो दोस्तों यह जो आपको setting समझ में आ गई gas control, water control और weather control यह तीन option हर gas gizzard में आपको देखने मिलेगे इसके आद उसके नीचे की तरफ देखते हैं तो नीचे की तरफ आपको इस type के connections दिखाए देगे यह जो connection है वो gas का inlet है इनलेट का मतलब है जो आपका gas का pipe रहता है जो LPG cylinder रहता है वो cylinder का जो pipeline आता है वो यहाँ पे आपको attach करना रहता है cylinder के साथ में जो attachment रहता है वो यहाँ पे रहता है इसके बाद यहाँ पे water inlet याने की government से या टंकी से आने वाला जो pipe रहता है वो आपको यहाँ पर attach करना है जो कि थंडा पानी जो रहता है वो आपको यहाँ पर attach करना है और यहाँ से निकलने वाला जो पानी रहेगा वो hot water रहता है याने कि आने वाला जो पानी रहता है यहाँ से गरम होके आता है वो यहाँ से बा जबबा देख सकते हैं यह हमारा जो डबबा है वो बैटरी का कनेक्शन है क्योंकि इसके इन दर एक छोटा सा माइक्रो कंटोलर रहता है जिसको ताकात की जरूत पर्ती है जिसको एलेक्रिसिटी की जरूत परती है इस वज़े से हम लोग इसको जो पावर सपले देते हैं वो बैटरी के ज़री है देते हैं क्योंकि इसको electric connection लगाने कि आपको जरूरत नहीं क्योंकि बहुत एक कम इसको पावर की जरूरत देता है तो हमारे बैटरी से काम हो जाता है इसलिए आपको यहाँ पर जो दिखाए यह बैटरी का मॉडिल है बैटरी इसके अंदर fix हो जाता है यहां पर देख सकते हैं यह on-off का switch है और light का indicator है अन-off का button का मतलब यह on करने पर ही यह gas गिज़र चालू होगा तब तक कि gas गिज़र चालू नहीं होगा अच्छा यह on करने पर भी directly चालू नहीं होगा इसका controlling रहत कि यह सब चीज़ों के एकदम detail में discuss कर लेते हैं लेकिन आगे बढ़ने से बहले बता दू हम लोगने कई सारे online courses चालू कर दिये जिसमें laptop repairing, mobile repairing, home appliances repairing, computer के graphics के related, accounting के बारे में, advanced excel के बारे में, programming के related, autocad के related, wireman, motor rewinding जैसे कई सारे अंगिनत courses हम लोगने चालू कर दिये यह मिल जाएगा, इसको download कर लिजे आपके mobile में, या आप laptop या computer के जरे सीखना चाहते हैं तो www.pluspononline.com ये website में विजिट करेंगे, आप आसानी से online courses सीख सकते हो, अधिक जान कर एक जो WhatsApp नमबर दिये है, इस पर केवल हाई का message डाल दिये है, आपको पूरी जान करे मिल तो सबसे inner चीजों की बात करें, तो आपको यहां पर एक basic structure मैंने यहां पर बताने की कोशिश किये, आप देख सकते कि यह outer जो है, गरम जो पानी निकलता है, वो यहां से निकलता है, थंडा पानी जो जाता है, वो यहां से जा रहा है, अंदर जाने के बाद एक pipe का structure बना ह हुआ है, वहां पर पानी गोल-गोल-गोल गुमता है, नीचे आप देख सकते हैं, यह gas का chimney जैसे नजर आ रहा है, जिसको अमनों बर्नर बोलते हैं, और यह जो बर्नर का pipe है, वो gas wall से connected है, याने कि basically gas से connected है, जैसे gas अंदर जाएगा, बर्नर में से आग निकलेगी, और यह पानी जो है, ग्रिल के जरे गरम होगा, गरम होने पर पानी यह hot pipe से बहाँ निकलेगा, और जो vent है, याने कि जो गरम हवा जो रहती है, बाकी की बाश्प के इस स्वरूप में यह बहाँ निकल जाएगी, तो यह basic structure मैंने यहाँ पर बताया है, लेकिन इतना आशानी है, यह सभी structure को control करने के लिए एक circuit का भी जरूप पड़ता है, तो यह उसकी चीज जो मने यहाँ पर explain करने की कोशिश कर रहा हो, कि आप देख सकते कि यहाँ पर gas जबी आ रही है, यह gas का control system बना हुआ है, जो की एक control unit के साथ में लगा हुआ है, इस तरह से गरम पानी आ रहा है, तो उसको भी sense करने के लिए एक unit के लगा हुई है, थंड़े पानी को भी एक unit के जरूए control किया गया है, यह आग को भी एक unit के जरूए control किया है, हर एक चीज एक circuit के साथ में जूड़ी रहती है, जिसको हम लोग बोलते है, micro controller circuit, ओके, तो अभी micro controller circuit कैसे काम करता है, और हमार गरम पानी, थंड़ा पानी का system कैसे काम करता है, उसको पहले समझ ले दे, उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते है, तो सबसे पहले हम लोग समझते है, यह जो burner है, वो कैसे काम करता है, तो सबसे पहले आप यह आप देख सकते है, यह बर्नर का system यहाँ पर नजर आ रहा याने कि basically battery का line आया है जो कि एक ये green color का module जिसको control module लिखा गया है याने कि ये micro controller electronic circuit है जो कि हमारे gas gizzard के अंदर मौझूद रहती है और उसको supply हम लोग battery gizzard ये देते हैं ठीक है तो यहाँ पर काम कैसे करता है कि जैसे ही ये घरम पानी को थंड़े पानी को चालू किया जाए और switch इसकी on कर दी जाए तो क्या होगा जैसे पानी यहाँ से flow होगा तो यह flow sense करेगा यहाँ पर एक sensor लगा रहता है जिसको हम लोग magnetic sensor बोलते है ये क्या करेगा कि पानी आया है वो देखने की कोशिश करेगा यहाँ पानी चालू हो गया तो यह sense करके इसको instruction भीजएगा यह जो control module रहता है उसको एक information भीज़दा है पानी चालू हो गया है ठीक है इस समय यह control module करता क्या है यहाँ पर अंदर आप देखेगे तो यह लाल कले का wire जो है वो अंदर गया हुए यह igniter को चालू करता है igniter का मतलब होता है जैसे lighter बने बोता है कि lighter को sparking चालू करतेगा और साथी साथ और एक चीज़ को चालू करता है यह gas का जो line आपको दिख रहा है natural gas लेका LPG gas वो line के wall को चालू करवा देगा जैसे यह wall चालू होगा gas अंदर आना चालू करेगा gas अंदर आने पर हवा में जैसे संपर्क में आएगा यह igniter में spark होगा और spark की मदद से यहाँ पर आग जलना शुरू हो जाएगी जैसे आग शुरू हो गई एक sensor रदा है यह जो सको में लोग filament sensor बोल सकते है यह sensor sense करेगा कि यहाँ आग जल गई है वो instruction देदेगा micro controller को और यह igniter जो है जो कि spark हो रहा था वो बन कर देगा ठीक इसी परगार से आप देख सकते हैं यहाँ पर sparking यह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह जो आपको दो चीज़ दिखा दे रही यह एक है और यह दोनों igniter है यानि कि हमारे जो sparking निकलते है वो plug है जैसे यह frame चालो हो गया यहाँ पर आग चालो हो गई तो यह जो wire है वो sense करेगा कि हाँ आग चालो हो चुकी है तो यह जो है वो instruction देदेगा control model के कि आग चालो हो गई और तो igniter काम करना बन कर देगा और आग हमेशा चालो रहेगी तो इस तरह से basically काम चालो कर देता है नीचे कभी का और पंखा भी लगा हो रहता है यह पंखे का काम रहता है आग का जो धुआ है या आग की जो heat है वो उपर की तरफ ही खाली जाए नीचे की तरफ नहीं आनी चाहिए क्योंकि इसको हवा भी तो चाहिए रहता ना उपर की तरफ यह देखे यहां पर पूरा control मॉडूल दिखाए दर है यहां से थंडा पानी आया थंडा पानी को सेंस किया इग्नाइटर चालो हुआ गैस चालो हो गया यह जलने के बाद इसका गरम जो है गरमी जो है यहां से थंडा पानी अंदर जा रहा है तो गरमी इस heat exchanger box के अंदर जाएगा यह पूरा copper का अंदर pipe बना वह रहता है heat oxygen box करता क्या है कि जैसे यह हमारा जो आग चालो होगा heat exchanger गरम होना चालो हो जाएगा गरम होने की वैसे उसके अंदर जो मौझूद पानी है वो भी गरम होना चालो करेगा और इसका गरम कितना होना चाहिए temperature कितना होना चाहिए वो भी एक sensor रहता है जो कि हमारा control module sense करने का काम करता है हमने जिसका जितना temperature set किया रहेगा कि इतने temperature के heat होना चाहिए पानी उतना heat होगा फिर बाग में पानी जो है गरम पानी वो बाहर निकलना चालो हो जाएगा यह outlet wall है जहां से पानी आपका बाहर थोड़ा सा अटपटा नजर आ रहा है इस वीडियो को दो-तीन बार देखोगे तो आपको automatic perfect तरीके से समझ में आ जाएगा दूबार एक बर shortcut में धोहरा देता हूँ कि यह control module है जिसको micro controller module electronic circuit रहती है इसके अंदर जिसको supply दिया जाता हम लोग battery के जरिए थंडा पानी जैस से आग जलना शुरू हो जाएगा गैस गिजर जो है काम करता है अगर ओनलाइन कोर्स के बारे में कोई भी जानकरी चाहिए तो मेरा वाटस अब नंबर है इस पर किवल हाई का मैसेज डाल दीज़े या मेरा इमेल आडिया जिस पर आप मैसेज भी डाल सकते हो तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही थैंक्स फॉर लिस्निंग और अगर आपने नए है चैनल के उपर तो प्लीज सस्क्राइब का बड़न दबा के बैल का आइकोन दबा देजिए और ये वीडियो अगर पसंद आता तो लाइक और शेयर करना ना परिये और साती सत कमेंड में लिखे कि वीडियो में और क्या जरूरत है और आपको कुन सा वीडियो आगर चाहिए तो मैं जरूर बनाने की कोशिश करूगा और हमारे वीडियो को इंप्रूव करने की भी कोशिश करूगा चले इस वीडियो में इतना ही thanks for listening